जी के गानून की नजर में बहुत कूल तरीके से सिग्रेट की तरह आराम से राजी को खोखला कर रहा है। इसके हर एलिगल बिजनस के एक्टिव पार्टना है। यह है जी के का छोटा भाई नानू यह तीनों जी के की जान है। पुलिस वाला मेरा रास्ता काटे। गवर्मेंट की जमीन को कबजा करके आप शौपिंग कॉपलेक्स बना रहे है। उसे रोकने के लिए सरकारी ओडर है। जिस एंजिनियर ने आपके एलेगल काम को रोकने की कोशिश की उसे आपने मारने के धम के दी। इसलिए आपको ठाने चलना होगा। नाम क्या है। एंजिनिर स्वाश कमाण। तेरा नाम। रमेश। तुम मेरी गाड़ी में आएगा, या मेरी गाड़ी को फॉलो करेगा, आपके गाड़ी में शलू कंप्लेंट देने वाला इंजिनियर, यह कैसे हो गया मेरे भाई, अक्सिडेंट हो गया अक्सिडेंट नाम क्या है? रविश स्टेल लगवाने वाले मंत्री का ना श्यामला मेरे साथ चलेगा या फॉलो करेगा? फॉलो करूगा मैं एक जगे कॉंप्लिक्स बना रहा था आप उसे इलीगल बता रही है आप लीगल का नोटिस दे देंगी तो मेरे आदमी काम शुरू कर देंगे वो लैंड सोशल वक फांडेशन के लिए गवर्बेंड ने रिजर्व किया है वहाँ कोई कुछ नहीं बना सकता सोशल सर्विस तुम औरतों को 33% आरक्षन देकर अपने ही पैरों पर कुलहडी मार ली औरतें केवल चूलहा फूखने और बच्चों को पैदा करने के लिए होती है मैं नहीं दूंगी हो नहीं सकता प्रामला मैं पांच मिनिट का वक देता हूँ मुझे अनुसी चाहिए मैं आपकी धंकियों से डरकर आपका काम नहीं करूँगी तुझ में जितनी ताकत है वो लगा ले दो मिनिट में तेरी कुर्सी गई फिर घर पर बैटकर फैमिली के साथ साथ बहु देखना एक नंबर टाइम पास मैं तो अपना अब वो पद्वी मुख्यमंत्री स्वयम अपने हाथों में रखेंगे यह सुचना हमें मुख्यमंत्री कार्याले से मिली है आगे की समाचारों के लिए हमारे साथ बने रहिए कंप्लेंट देने वाला एंजीनियर नहीं रहा परमीशन रोकने वाली मिनिस्टर भी गई तेरा सस्पेंशन ओडर आ इतने सानों के पोलिटिकल करियर में आइडराबात का बाठशा यहां मेरी हुकुमत को रोकने की हिमत किसी में नहीं तुमारी ये जीट पुमानिट नहीं है आज तुम्हारा दिन है कल हमारा होगा गुड, पॉजिटिव एटिटी, तुम्हारी यादा पसंद आई, तुम्हारे डिपार्टमेंट में तुम्हारे जैसे जावाज पुलिस वालों में कितनी मरतानगी है, यह मैं भी देखना चाहता हूँ, तुम्में से एक तो होगा, जो मेरी बराबरी का होगा ACP कल्यानन टीम, हैं एंटर थे फॉरेस्ट वो मिनिस्टर लाइप पे है, बात करो करता हो ना भाई, मिनिस्टर जी बोलिये मंत्री जी अरे आप बोलने के लिए बचा क्या है, तुम तो वहाँ आराम से AC में बैठे हो, और मैं यहाँ जंगल में फसा हूँ इनकी मांग जल्दी से पूरी करो, और मुझे यहां से ले जाओ, इन्फॉर्मेशन मिले, पुलिस हो ले आगए, तुमी ने पुलिस को बुलाता है, तेरी को, तब लो पोजिशन ले लो, उस तरह करता है, सर, अंदर कोई भी नहीं है, पुलिस, महरा जो, बटना इसे खतम कर देंगे, अबे, तुम लोग यहां मुझे बचाने आया हो, या बच्चों की तरह आख पिछोली खेलने आया हो, हाई, माइडियर किड्नापर, क्याज है आप लोग, जनाब जेपी साहब, एसीपी कल्यान से नहीं, जेपी जी, आप घबरा क्यों रहें? घबरा हूं नहीं तो क्या करूं, भागलों की तरह अकेले आयों, ताकि मेरा यहां तिम सजकार देख सको, गन कहा है, केचिछूूूूूूू। अब यहीं ख़ने रहें वार्णा गोली मुझे लग जाएगे अब आप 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 नहीं तुम्हें अकेला देखकर दर गया था लेकिन तुम्हें सबकी बैंड वजा थी मेरी जान बचाकर तुम्हें कवाल कर दिया मैंने आपकी उमीद से अच्छा काम किया है अब मेरा भी एक काम करना होगा जैसा काम आई पीएस पास करने के लिए बहुत तिकडम चलाईये मैं मेरा एक अजिंट प्रमोशन करवाकर हाइदरबाद पोस्टिंग करवाई हैं यहा नहीं होगा तुम मझे यहां से जिन्दा ले जाने आयो या मेरी डेट बोटी को कंदा देने आयो सॉरी सर आपको जान चाहिए और मुझे मेरा प्रमोशन चाहिए चलिए पहले फोन लगाई तुम पुलिस वाले हो या पोजिशन वाले हो नायक साब मैं जैपी बोल रहा वो मुझे बचाने की बजाए ले टूपेगा उसे तुरहन प्रमोशन दे कर हैं अब चलें वो क्या है फोन की बात तो मुझे बरोसा नहीं है ट्रांसफर की फैक्स कॉपी एमेमेस से इस फोन पे भेजने के लिए करिए फिर आपको बचा लूँ तेरी हरकतों को देखकर ल अब तुम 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 तुरंत हैदराबाद जाकर अपना फर्ज निवाओ वेटा इसलिए तो ट्रांसपर लिया है सर किसी की लाइफ से खिलवाट करना है सुनो अंकल आपका डी जी भी कहा है वो देखे आ रहे है कि यह महाशा कोन है यहां ड्यूटी जॉइन करने आए है सर सीनियर ओफिसर को देखते तुम्हें सेलूट करना चाहिए क्या तुम्हें यह भी नहीं बता उसा मत हो यह अंकल वो फॉर्मालिटी भी पूरी कर दूंगा पहले ड्यूटी तो जॉइन कर लूँ दिस यूर कौन सा जोन मिला है अरे वेस्जोन है जुबली एस्टेट बंजारा हिल्स मादवपूर बहुत पॉश एरिया है मेरी कमाई अच्छी होगी किस कमाई की बात कर रहे हो मेरा नाम इमानदारी से नाम कमाया जाता है सर सिंसेरिटी से काम करना करूंगा सर ऐसा काम करके पॉलीटिशन और पॉलीस गोफॉर मुझ से पहले जो एसीप यहां आए वो कैसे थे मैं नहीं जानता लेकिन मेरे साथ कैसे पेश आना है ड्यूटी कैसे करनी है और पॉलीस वाले कैसे होते है यह मैं तुम्हें बताऊंगा अमाय क्लिया ये सर से लाउड ये सर लेट्स टेकर प्लेज सब्सक्राइब आज के दिन से हम अपनी सोच और फर्स को जंता और अपनी भलाई पर नियोच्छावर करेंगे और जंता की जेबे खाली करेंगे अपने लिए अपने बच्चों के लिए आने वाली पीडियों की भलाई के लिए इलाके के हर धंदे वाले को अपनी मुट्टी में रखकर उससे हक से अपना हिस्सा मांगेंगे पेट्रोलिंग क्रिमिनल चेसिंग ये सब रिस्क तुठाए बिना फाइनाशली सेट हो जाएंगे हम अपना धर्म और कर्म निभाने के लिए ज्यौदा नहीं उच लेंगे अरे इतने इमोचनल क्यों होगे तुम सिंसियर रहना चाहते हो क्या आप जैसे ऑफिसर मेंटे का है सैर यहां पर जितने भी अपना सपना पराया माल अपना अपना सपना पराया माल अपना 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 सपना पराया माल अपना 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 बस करो पगलो रुला होगे क्या ऐसा स्वागत अजसे मैं तुम्हें प्रोटेक्शन दूँगा कमफर्टेबली क्राइम करना लेकिन उसमें से 20 परसेंट मेरे पुलीज भाइयों को देना और इसके अलावा टेक्नोलोजी इस्तेमाल करो फेस्बॉक ट्विटर एक्सेटर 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 टेक्नोलोजी से आमें क्या कितने भोले हो तुम कोई फेस्बॉक पर बताता है कि मैं चन्ने जा रहा और वो चन्नाई के लिए उड़ जाएगा उसके जाते ही घर साफ कर दो कोई अपने मोबाइल से ज्वेलर्स को ट्वीट उसका शोरूम कम बंद होता है फिर वहां हाथ मारो ग्रेट तरक्य के रास् प्रामा बंकर यार माडम सुनो माडम पहरी हो क्या कबसे आवाज जरह सुनाए नहीं दिया आपका नाम श्रीवणी नाइस नेंग बोलू क्या कल्यान इस पांडे जी कुछ सोशल वर्क असमरे रेवोल्यूशन को शटका देने की कोशिश कर रहे हैं कहां है वो हेलो हम सच्चा स्वराज लाना चाहते हैं इसके बावजूद आप लोग खामोश क्यों बैठे हैं यह जो अन्याय हो रहा है उसके खिलाफ यह पूसदारी जंगू नमूसदारी मंगू हर हाल में ब्रोग करेंगे आप इसी तरह से सटल्मेंट करते जाओगे तो हमें सडक पे आके भीख मांगनी पड़ेगी एसीपी को हटाओ रियल स्टेट को बचाओ एसीपी को हटाओ आपको किसी से भी डरने की ज़रूत नहीं है उस एसीपी को हम हर हाल में हटाके रहेंगे आप ये गीता का पार्ट क्यों पढ़ा रहें साहर तुम ज़रा अपनी प्यारी वान को 360 डिग्री घूम कर तो देखेंगे ये क्या कॉंसेट्ट है सर वन नॉट एट किसका नंबर है एमर्जनसी में एम्बुलन्स का नंबर है पेशन को होस्पीटल ले जाता है किसी भी हालात में टाइम पर पहुंच के मरेजों की जान बचाता है और उसका बिल्कुल ऑपोसिट है एट नॉट वन हमारे खिलाब जाने वाले की मरमत होती है कंप्रेंड करने वालों कि 32 निकालते है एक्स्ट्रा काम के लिए एक्स्ट्रा टाइम ने मिल पाता ने इसलिए हम इस एक्स्ट्रा गाड़ी को रखें यह तो खुलन खुलन टाटा कहती है अरे छोलो मुझे बचाओ तुम्हारी आलत तो फटीचर जैसी हो गई है इससे भी बुरी हो गई है और पैसे पहले पुलिस वाले हैं जो सिर्फ डंडे से कमाल कर रहे हैं कुछ करने वाला मैं कौन होता हूं यह सब तो इश्वार के लिए काम जालिम का और नाम इश्वार का तुम्हारी हालत भी फटीचर जैसी हो गई उस्से भी बुरी हमारे जैसे टोपीबाज इस शहर में और भी बहुत लोग है सर अरे यार उसे तो हटाना ही होगा यह काड़ गे बेचारी आड़तों पर लड़कों का जुल्म छी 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 लड़कियों के मांगे कि शराप को जल्द से जल्द बंद कर दिया जाए एक वाटर ब्रैंडी देना भी जाए ब्रैंडी और विस्की देना जिन बियर और वोटका यह निजे भाईया सोडा नहीं लोगी जरूरत यह पकड़ो और अब बोलो गन लिखर किसने किसको दोड़ाया था बोलो बताता हूं दीदी अचानक इसका एक्स्प्रेशन ऐसा बदल क्यों गया है हम लोग न्यूज पर ध्यान देते हैं ना तुम बोलो बोलो इस गोरे चिट्टे छोकरे पर जान बूच कर अत्या चार क वसाने की कोशिश कर रही है एक लेडी टीवी फाइव रिपोर्टर और उसका साथ देरा एक कैमरा मैन हां रगू तो इससे पीनेवाले को इंगलीज पिला दी यह लो बोलो और और रोमेंटिक तरीके से पूस्तियों देगा ना क्या हो था इसे हमारे पीछे आसे बाग रह हमारे भगवान तो फिर शुरू हो गया पांडी जी आप हमारे लिए भगवान है हमारे बच्चे मुनिसिपल स्कूल से कॉर्परेट स्कूल में शिफ्ट होगे बढ़ी आयरिया है एडवांस भी देदिया है सर वेरी गुड मा बहुत खुश है पिता जी ठीक हो गए चोट अरे भाई आपके वच्चा से साचो का है अरे बढ़ी आपके वच्चा साचो का है पांडीजी अरे सॉड़ी सर्ण नमसी करें सर्ण अब आना तो चला गया चलो ऑफिस जाना है यह क्या दूरेचा था मुझे इस हूर और लंगूर का कॉंबिनेशन कुछ समझ में नहीं आया वह हूर कहीं आपको पसंद तो नहीं आ गई पाड़ी आल्मोस्ट मेरे सपनों किरानी है मेरी हमसफर यही होनी चाहिए मुश्किले सर वो प्रेस वाली है आप पुलिस वाले प्रेस कॉंफरेंस बुलाओ अच्छा अब लोग आ गया ना हाँ आ गया सर टीवी नाई यू टीवी एन टीवी मेरा चैनल कहा है यह फैन अचानक बंद कैसे हो गया दूबे जी नहीं आपका फैन है यह बताइए यह प्रेस कान डाइगाई रहे हैं मैं जो स्टॉल्म में बयट कर फर्सडे फर्स्सो देख रहे ना इने बार कोण्जिंघ का तरिया यह अपने अपर सब्सक आंग गया हुआ चीď प्रेस कॉंफरेंस क्यों बुलाया है शादी के बाद जॉब छोड़ दोगी क्या क्या सुदोते पंडी जी आपका हाथ बटाने के लिए ये बेचारी सर्विस करती रहेगी अच्छा सर बसनल मिटिंग नहीं प्रेस मिटिंग है हमारी इजद नहीं है हमारे माइक की इजद न माइडियर मीडिया फ्रेंड्स आपके लिए ताजा ख़बर कली 36 गड़ के हमारे पुलीस कॉंस्टिबल परवेश रिपोर्टर रीटा से लव मैरेज कर वैठने इसे न्यूस कहते हो लगता है टाइम पास कर रहे हो पांडी जी का उदेश है कि 36 गड़ की घटना से किसी बाते करें पहले मीटिंग में तक्रार होती है पांडे जी दूसरे मीटिंग अरेंज कीजिए अरे सुनो पर्सनल काम के लिए दुबारा प्रेस का इस्तेमाल मत करना टाइम बरबात कर दिया चोटी-चोटी सोच रखने वाले लोग है वेरी स्मॉल ठिंकिंग सब को आ अब दो यहां क्या कर रहे हो बोलो इनके खिलाफ कंप्लेंड करने आए है लगता सटेलर्ट से हमारे बुरे वक्त का संदेशा ओरा है कैसा सर्थ आप अपने काम कीजिए हम लोग अपने काम करें काम कमारे साथ चल में तुझे बताता हूं क्या करने जा रहे है आई मसाज और पैसे फ्री तो फिर मैं पहले जाऊंगा दुवारा नहीं करवाएगा तू अरे मुलाजा होश यार एसीपी आ गए है सर माई शूर के महारा जा रहा है क्या बलाओ उसे कि आदी कितना लेट करते हो क्या बताअं सर बाहर पुलीस की ड्यूटी घर में एलग ड्यूटी गगर पात तर्र देखा देखा हमारे सामने सांडर्मेंट की बात कर रहा है सेकी का मतलब कुछ और था सिर जाल और सेंश के बाव शेटिल करके आ रहा हूं मंडी में सबजियों के भाव कितने बढ़ गये हैं टमाटर का क्या भाव चल रहा है महाशाय विल यू प्लीज सिट डाउन शॉर सर बताईए आप लोगं की कंप्लेंट्स क्या अब आपको क्या बताएं सर एल स्टेट के थंदे में जोरों के साथ पार्टनर्श है की कमिटी आएगी एंक्वाइरी होगी सबूत गवा देखे जाएंगे क्या मेरे खिलाफ किसी ने रिटन कंप्लेंट दी है सर कैसे देंगे सार घीता का श्लोक सुना कर लोगों को वैकुन पहुंचाता है कहां से आता है कहां ले जाता है कोई कुछ भी नहीं जानता चलो ठ जी अरे थोड़ी से मेरी बुराई कीजिए ना इनकी बुराई करोगे क्यों मुस्कुरा रहे हो बुराई चोड़ो मैं तुमारे लिए कुछ मिठाईयां लाया हूं खालूंगा खालूंगा अब तो आप दोनों समझी गाया होंगे रूल्स रेगुलेशन स्वालो करू तो बत रखें डीजीपी सर का टाइम बहुत कींती है आप जानते हैं ये कौन है शेर का दूसरा रूफ तरी मुर्ति का अवदार धर्म और कर्म का प्रतिरूप है ये इनके जैसा आज तक कोई पैदा नहीं हुआ हम सच है हाँ तो मैं चलू सब्सक्राइब मुझे लगता है ये महाशे इस शहर में कुछ अलग ही रादे के साथ आए हैं जीके गुड मॉर्निंग कैसे हो मिनिस्टररर अरे क्या करें हो जरा रुक जाओ इस प्लेट में जीके साव ने नाश्ता किया है ना जीआ सब इनका जूटा क्यों खा रहे हो चाहो तो एक प्लेट और मंगा लो राजा नाहीं इनके घर में नाश्ते की कमी है और नाहीं मेरे पॉकेट में पैसों की मैं यहां जूठन खाके ये सावित कर रहा हूं कि आज मैं जो कुछ भी हूँ वो जीके साब के बदावतियों अब माली वो लाइन पर है वो हमारी बात नहीं मान रहा है वहीं तो मैं भी कह रहा हूं वहां जब मेरा कुछ नहीं चल पाया तो आपका कैसे चल पाएगा क्यों मैं हमेशा हमें ताइम पर बोलता है मिनिस्टर अंकल आई नानू कौन है इस रहा देखो इस रास्ते में क्या गुंडागर्दी चल रही है यह उनी फाहम के पेशाती करता है तुने पुलिस वाले को मारा राजा तुम इसे खुश हो कर शाबाशी का सर्टिफिकेट क्यों दे रहे हो बीजीप के पास कंप्लेंड गई है मेरे कैने पर ममला सौरी पे नहीं पढ़ स सेंटरल में मैंने अपनी पहचान लगा कि तुझे होम मिनिस्टर बनवा है और तुम मेरा साथ देने के बज़ा है मुझसे माफी मंगवा रहा है दुनिया भर को पचान कर मैंने तुझे मंत्री इसलिए बना है ताकि जरूत पढ़ने पर तुमेरे काम आसके बहुत कंफू नहीं समाल ली है क्या वेटा नानू तुम्हें मार अंकल मार ना वार जिके तेरे भाई ने होम मिनिस्टर पर आत उठा है जब होम मिनिस्टर कुछ नहीं बोल रहा है तो पुलिस की क्या आउकात है यह कौन से बड़ा केस है या भड़कने की शरूत क्या है मैं नहीं हूं क मैं अभी उस डीजीपी की तो बोलिये सर्थ कल रात को तो पुलिस वालो ने मेरे भांजे के रास्ता रोका और उसे बहुत परिशान किया उन दोनों अफिसर्स को दो हफते के लिए तुरंच सस्पंट किया जाए तरसल आप सस्पंट करो मैं इस बारे में कुछ भी नहीं स चोटा सा डाउट है आखिर तुम्हें पुलिस वालों से इस तरी नफरत क्यों है बिल्ली को चुहे से दुश्मनी क्यों है शेर को हिरंट से दुश्मनी क्यों है शिकार करते करते ठक जाता तब भी छोड़ता नहीं नेचर इंस्टिंक्ट ये तो एक प्रकृती का नियम है जिसका चैसा स्वभाओं आई हेट पुलिस क्या करें दूबेजी तुरंत किसी पार्टी पर रेड मारकर उसकी कमाएंगा थोड़ा सा हिसा अपने जब में डाल लिया जाये शुकरो या कमाने के अलावा कुछ नहीं सूचता आज मौसम कितना रूमांटिक है मुझे अपनी डालिंग से मिलना है इस वक्त अपकी डालि जब से आपने हमारा बैंड बजाया है हमारे तो सुर्ताल ही बिगड़ गए है अब डगैती का इल्जाम लगा के कहां फसा रहे हो सन दूबे इनका इलाज करो या इनका इलाज करने के लिए दवा खाने में आये है क्या सेंट्रल जेल भेज देते हैं सुना धुलाई के लि यह लोग कब से सुधर गए और गया सर इन्हें एक घंटे पहले एट नॉट वन में खर्चा मिल चुका है लगता है आज बड़ा धमाल होने वाला है चोरों का चैरा क्यों डेका हुआ है मैडम जिर्फ अपना काम निकालने के लिए यह सर हम पर इल्जाम लगा क्या हमारा तुम भी तो कुछ बोलो नहीं जानते जितना चाहे ट्राइ कर लो नहीं पटने वाली हूं मैं यह क्या कह रही है थोड़ी प्यार से बात क्या कर ली यह तो सर पे शड़ने लग गई हर लड़की ऐसी हो दिये आप पुलिस ऑफिसर है ना अपने ब्रेन का इसने वाल कीजि नंबर फोर हाउस नंबर वन जिरो फोर त्री चुर्नाकर हैदराबाद इसकी बहन और जीजा इसके साथ रहते हैं इसकी दीदी को अलग ही पुलिस का पैशन है इसलिए एक बिजनसमेन ने अपने आपको पुलिस वाला बता कर उससे शाधी कर ली आपको इस लड़की को प पटाया जाए तो आपका काम हो सकता है ऐसा ही होगा दूबे जी माही डार्लिंग माही यह घर पर तो है ना कौन है आप लोग आपकी जो बहन है ना मैं उससे प्यार करता हूं इतनी हिम्मत हमारी चुटकी से क्या जिए सहाब एसी पी है हाई मैं मल जाओ आया ये बैठी न अरे ये क्या महंगे फर्श पर सस्ता फynीचर दूबे जी बदल देता हूं नई शोकेस में पुराना TV क्यो है बदल दो बदल दो आपका ये गला इतना सुना क्यों है ये बंगला पुराना हो गया है जूबली हिसमें नाले ले तो कोई बात नहीं लुए निया में और हमा करूँ भाई मेरी घर वाली को यह उनिफर्म बहुत पसंद है तो फिर पहन करें पकाना पड़ता है जानू किचन में मैं अक्यला ही काम कर रहा हूं तुम अंदर आओगी नहीं तुम्हारी पत्नी हूं नौकरानी नहीं दीदी आज खाने में क्या बनागा दीदी इस अंदर कोई इस तरह बाहर निकालता है तुम्हारे लिए बहतर है बाहर निकल जाओ वरना इक पुलिस ऑफिसर एक रिपोर्टर को हैरेस कर रहा है मैं इसी न्यूस बनाकर अपनी चानल पर टेलिकास कर दूँगी कुछ कहो ना दीदी अभी कहती हूं दामाजी किसको धंकी दे रह दीदी इसे रेस्टरांट डिनर के लिए लेकर जाओ ले जाओ लेकिन यह आएगी क्या फामिली के साथ क्यों नहीं आएगी कुछ औरता होगी दीदी सामने इतनी चेर्स खाली है फिर भी सबको यही में घुसकर बैठना है क्या सब ही लोग नस्दीक बैठेंगे तब ही प्रेम आटोग्राफ एगा भाएगी क्या भी लेकिर आटोग्राफ अप्राफ डालाग बली नहीं है प्लिस के नाम से अच्छे थर थर काप्रे लग्ते है तो सीथी क्या खड़ी है ममी है फ्रेन्स, व्हेपी आणाउंस व्हेस्टिंग बस्त इसक बस्ट पफ्यों अन्धार को मुस्ट इसकों पर द्वाइन और लेकिन अपर फिर्स टाइमी मैं इपडरीमा एं। क्षिक साथ़ तीम मुझें तलिम आइए नी तेनं Oh my, oh my baby, तुम इस दिल को मेरे चुरा के Oh my, oh my baby, तुम जाओगी कहां सरमा के इतना भाव दोने के बात भी नहीं पल्टी, मुझे नहीं लगता वो आपसे पटने वाली है थांक्स दूबे जी उस केस का जो IDGP, अगर आफिस में टीवी है तो उसे आउन करो बहुत दिनों से फसा हुआ जीके कमर्शिल कॉमपलेक्स आखिर कार बनकर तयार हो गया है जिसके कंस्ट्रक्शन को रोकने के लिए बहुत तो नेगोशिश की थी उसकी ओपनिंग आज पुलिस ओफिसर के हाथ हो गए Mr. G.K. is a very good human being काफी परिशानियों के बाद ये कॉमपलेक्स बना है हमारा सपोर्ट उनके साथ हमेशा है उस ACP ने जो कहा वो तुम्हारे कानों तक जरूर पहुंचा होगा वो ACP कोई और नहीं तुम्हारा अंच तुम्हारा अपना ही बेटा है तुम बड़ी उल्जन में फंसके हो DGP उसने तो तुम्हारी ही कमर तोड़ दी गुड़ा अफटरनून DGP साहर स्वीट्स लीजिये सार यह क्यों? G.K. साहब के मौल उपनीं के खुशी में DGP साहब आपके फादर है यह सब जानने के पाद जूमने लगे हैं सर अच्छा? लेकिन ज़रा देखो इन्हें मुझ तो लटका हुआ है संभल कर रही है सर आने वाले वक्त में और कई जटके खाने हैं तो मैं चलू सर सर उसका रिकॉर्ड पता करवाया है मैंने कल्यान सिंग उसका बदला हुआ नाम है और वो उत्तर प्रदेश के किसी अनात आश्र में पढ़ लिकर बढ़ा हुआ है उसकी बच्पन की तस्वीर फेक्स कर रहे है वो देखो रॉकेट कैसे यह देखो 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 लगता है तारे तूट रहे हैं ना मा बिटा जी आ रहे हैं ना आएंगे बिटा क्यों बाभी अभी तक सर नहीं आया क्या ते ओहार के दिन भी वो डूटी कर रहे हैं जूटी तो मैं भी करता हूं मगर परिवार का भी ध्यान रखता हूं ऐसा क्या काम है जो परिवार की खुशी से भी बढ़ा हो सुवेच जल्दी रिपोर्ट करना बच्चे के लिए कुछ पटाके तो साथ मिलाते अरे सॉरी बेटा अभी जा कर ले आए नहीं मुझे नहीं चाहिए अक्सर मेरे दोस्तों को उनके पिता के साथ देखकर बुरा लगता क्योंकि मेरे नसीब में सिर्फ उनका एक फोटो था उन्हें कभी मेरी कोई फिकर ही नहीं हुई जिंदगी में जो थोड़ी खुशी मिली है वो मुझे मेरी मा की बदौलत मिली है तो यही बेट में खाने के लिए कुछ लाती हूं मा क्या हो गया मा क्या हो आमी वालों को भी इंफाब पापा ममी की तबीद बहुत खराब है उन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा पापा चलिए ना पापा सार सिच्वेशन बहुत ही सीरियस है हमें अभी पहुचना होगा गुर्णाज जी सार मेरी वाइफ को पेन स्टार्ट हो गया उसे अर्जेंट हॉस्पिटल ले जाना होगा आप बच्चे के साथ जाए मैं आधे गंडे में पहुच रहा हूं कि अधे गंडे में पहूंच र कंडिशन बहुत क्रिडिकल है ओपरेशन जल्दी नहीं किया तो माह और बच्चे दोनों को खत्रा है आप जल्दी से इसके पिताजी को लियाए उस वक्त मेरा साथ देने के लिए मेरा अपना वहां कोई नहीं था मेरी मा की जान बचाने के लिए मेरे पास पैसे भी नहीं सॉरी बेटा माह और बच्चे किसी को नहीं बचाए उस रोज मैं अपनी बीवी की जान बचाने नहीं पहुच पाया मेरे हालात को मेरा बच्चा नहीं समझ सकता था तभी वो मुझसे रूठ कर भाग गया एक पुलिस ऑफिसर के नाते आप अपनी जगए पर सही है उसका दुख भी अपनी जगए पर सही है अब बड़े होने के नाते आप ये को समझना होगा सार कि वह आगार कैमेरा रेटी है ना मार टीवी कैमरा पारफेक्ट है तो चलो उसे रेड हैं पकड़ते हैं हेलो अब को कहां कहां ढूंड रहे हो और आप यहां मिले बात क्या है आप भूल गया है अब हमें याद इसली है बड़ेट डिन राहिं सर डर्क्याओ अप लेनी रहा है इस्ग हो का योगा प्रेक्टिस कर रहा हैं आप इससे छोड़िया ये लिजे नहीं चाहिए नहीं अफूर मैं कแตडर दूंगा ली यह सब क्या है इंस्टिट्टूट की ओपनिंग है दूबे जी ओपनिंग के लिए आपको पहले बताना चाहिए था ना हम उसले में थोड़ा बीजी थे पढ़ने जी एक मिनिट यहाँ लौ यहाँ लो यहाँ यह बच्चे कौन है अनाथ हैं बेटा और मेरी बेटीक तरह हैं वो चाहती है कि यह भी आम बच्चों के तरह जिंदगी जी है इसलिए इस कॉंपटेटिव वर्ल्ड में वो उन्हें अपने पैरों पर खाड़ा होना सिखा रहे हैं सर सर देख रहे हो दूबी जी इस लड़की की सोच हमारी सोच से दो कदम आगे निती चलो चलो आज जी सहाब काशी से कई अनाथ बच्चों को ले आये हैं सर इसे बताया अब पूरे डेपार्टमेंट को भी बताते रहना चुपकर अरे आजकल जब देखो डीजी पी सर मुझे ही ढूंटे फिरते हैं इन्हें अब अपनी ड्यूटी की फिकर नहीं है क्या तुम्हारे पापा तुमसे दो सेकेंड बात करने के लिए दो हफ़ते इंतसार करना पड़ता था एक बार मेरी बात सुनतो लो उस दिन हुआ यह था कि देखें काशी सर मैं खुद के दम पर पुलीस बनाओं खुद के दम पर यहां आया हैं और खुद के दम पर चीके तक पहुंचाओं खुद के दम पर ही आगे बहुत कुछ करूँगा बता दीजेन क्या हुआ मा यह चोटी पर बहुत अच्छा लगी का ना तुझे कैसे पता कि छोटी ही पैदा होगी मैंने मनत जो मांगी है यह क्या जाने अपनी छोटी बहन को मैंने इन ही हाथों से चिता पर चड़ाया था बरसो बाद एक और छोटी बहन मिली है बरसो बाद खुशियां मिली है अब दोबार मेरी जिंदगी में आकर मेरी खुशियां में चीनिएगा चीर्स क्लाइमेट बसते भाई इस वेदर में अगर एक आइटम मिले और भी मज़ा आए आसपास सॉफ्ट्वियर कंपनीज है एन्फोसेस, एन्फोटेक रोड पर मिलेंगे बहुत से ब्यूटिफुल गर्स अने, अने, अने जोड़ो मुझे जोड़ो मेरे साथ, जोड़ो जोड़ो, फ्लीज, फ्लीज मीडिया और प्रेस इसमें इंवाल्व है इस केस को बहुत समल कर हैंडल करना होगा समय समय पर मुझे अपडेट करते रहे मुझे का इसने बंदर समझ रखा है? जब चाहे तब बुला लिता, मुझे का और कोई काम नहीं है आजाओ, मिनिस्टरर सही समय पर आये हो, इंटर्वियू स्टार्ट करो आपका भाय पॉलिटिक्स में तरक्की करे गए इस बात का आपको विश्वास है? पूरी तरह विश्वास है, बुड़ों में, विकलांगों में, मुख्य तोर पर महिलाओं में, इसके प्रती बड़ी इज्जत है आपे कुछ बोलिए ना बिल्कुल सही कहा, इनके छोटे भाई, लेडिस तो बिल्कुल कॉंसेट्रेट नहीं करते हैं, सिर्फ स्टेट की भला ही सोचते हैं एक दिन ये जनाब, NG Lake के पास, लेडिस के साथ रंगे हातों पकड़े गए थे उसकी मदद करते हुए यही तो इनकी खासियत है, जरुत मंद की मदद करना, तुम लोग जाओ, मैं आता हूँ, अब इनकी और क्या तारीफ करूँ मैं, मैं तुम्हार पास आनी वाला था, रात को एक मर्डर हुआ और मुझे कहा गया है कि ये इन्वाल्ड है, इस केस को DGP हैंडल कर रहे हैं GK, अगर मैटर बाहर आया, तो मेरा करियर और इसके फीचर की वाट लग जाएगी, अरे चुटे पैसे फेको तो अच्छे से अच्छी मिल जाती है, फिर रोड पे हैवानियत क्यों करना, गैस ना उसक्यों बना है भई हमने, एक चोटी सी रिकोष्ट मेरी है, भर से पागलों देखोगे तो पता चलेगा, आज हम पर इल्जामों के बम फोड रहे हो, तुम्हें कुरसी दिलाने के लिए हमें दल्ला बनना पड़ा था, फोन, फोन का है मैं, पहले बताओ, इनमें से तुम्हारा जूटा गिलास कौन सा है, मैं कौन था, तुम्हारी जिव का खोड़ा स जाएगा, डीजीपी का कुछ करना जरूरी है, बहुत खतरनाक आदमी है, अजर भाई, पावर वाले को कभी टर्ना नहीं चाहिए, दस मिनिट बात करूँगी, तो तुम मुझे जाने दोगे न, तो बोलो, दीदी मान गयी, जीजा बान गय, अगर तुम भी मान जाओ, तो हम चट मंगनी पढ़ ब्याहा कर सकते हमें, तुम्हारी बाते सुनकर दिल करता है, तुम्हारा चेहरा नोचकर कवों को खिला दू, पता है जब तुम गुस्से में बात करती हो तुम्हारी खुबसूरती डबल हो जाती है गोटो हेल ये क्या बात हुई मैं कुल्ली बात कर रहा हूँ और कुल्ली कीजिए ये तो लड़कियों की आदत है नकरे दिखाएगी थोड़ा सा हीत रहेगी सच सुनो मैं किसी और से प्यार करती हूँ बाबी कौन है वो मैं नहीं बताऊंगी चुपचा बता दो डूंड़ा तो भारी पड़ेगा सुनामी स्टार सुभाष पहली मुलकात प्रेस मीट में हुई थी धीरे धीरे बात्चीत होती रही फिर उसके बाद मेरे दिल में बस कए ओक्य बायो डिटा बताईए दूबी जी यह पहले एनर आई था कॉमेडियन दिखता है बोलके फिल्मों में चांस मिल गया चांस देने वाले ने ही बात भी इसके एक्टिंग देके हाथ महत्या कर ली यह सुनामी स्टार हमें मिलेंगे कहा इस्टाट कैम्रा आक्शन अधिया नहीं है यहां यह दूल है अक्शन है सब कुछ है लेकिन रोमेंस क्यों नहीं है रोमेंस पर्सो का शेडल बे था सर प्लैन पूरा फ्लाप हो गया सिर्फ आपकी पेट की वज़े से मेरे पेट से किसी को तकलीव नहीं होगा मैं पूरी मेडिसीन ले रहा हूं डिर लिप लॉक यह क्या यार कुछ की आई नहीं और इसकी उल्टिया शुरू हो गई ताम मांगने के लिए आगे पीछे करती थी अब उल्टिया कर रही है गुड मॉर्निंग सर प्रोडियूसर सहाब बताए क्या बार आपने मेरी फिल्म का नाम धनिया रखा इसलिए वह बिक है सर आप तो उनके जूते के धूल भी नहीं है वह सर आपको डांस से डर लगता है मेरी एक दोस्त ऐसा सोचती है इसके एकस्प्रेशन से तुम्हारे एकस्प्रेशन मैच नहीं कर रहे है पकाप अरे सुरिये सर उसकी फोटो तो देखिये ना कौन है ये पारो मैं इस दड़की से प्यार करता हूँ मुझसे पीछा छुडाने के लिए इसने कहिया आप से प्यार करती है आप सचाई बता दीजिए मुझे इत्मिनान हो जाएगा अहां था यह मौका क्यों छोड़ूं मेरी गल्फरेंट से तुम क्यों प्यार कर रहे हो मिस्टर जानकारी के लिए बता दू तुम पर चाहिड्ड मॉली स्टेशन का दावा ठोक सकते हैं तुफान से लड़ने के लिए हमेशा तयार सुनामी स्टार्स वाश वो पारो मेरी है समझगे क्या पाकर टेक यूट हीरों के साथ आप बहुत बेर है मीज़े डील कर रहे ह इसे फुलाओ यूथ हीरो हो ना ब्रीज साथ नहीं दे रहे हम आपस में क्यों लड़ रहे हैं बड़े भाई उस लड़की को यह बुला लीजे दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा विश्वी हैपी बर्दे सर वो मनहुस दीन आज है क्या वो तो कला के चला भी गय कौन है वो कौन है जो मेरी चुटकी से प्यार करता है यह बुठे खूसट एक टांग कबर में और दूसरा केले के चिलके पर फिर भी जमान फूट रहा हूं अच्छा तो आप हैं मैं आपको बहुत पसंद करती हूं सर जब भी आप अपने हाथ पलाकर I love you कहते हैं मैं अब बता देंगी तो हम FI रगिस्टर करें हार डायलोग देने का टाइमिंग होता है और राइमिंग होता है यह मुझे भसाना चाहता है लेकिन यह जानता नहीं कि यह दिल तुझे दिलो चाहता है पुलिस से घबरा कर तुम हमारा प्यार साक्रफाइस कर दोगे सुभाश इस शक्ति है सब्सक्राइस की उत्ते के तरह पिट रहा हूं काई कि संच्छा अर्यला तुम्हारे लिए यह परफेक्ट है संजे की नहीं बात तो सुनों उन्होंने सचाही बता दी अब तुम्ही सच बताओं सच बताऊं, I hate you. I hate your character, I hate your attitude. मैं एक इमानदार जोर्नलिस्ट हूँ और करप्ट पुलिस ऑफिसर्स के साथ बात नहीं करती. इसलिए अच्छा होगा कि मेरा पीछा करना छोड़ दो. तुम जानते हो हाली में इस शहर में एक सौफ़वेर इंजीनर का मडर हुआ है. जहां मडर हुआ वहाँ, एक गाड़ी का नंबर प्लेट मिला है. वो नंबर प्लेट, तुम्हारे भाई और इस घर के नाम रेजिस्टर्ड है. सो, तुम दोनों को पुलिस टेशन चलना होगा. क्या हो अब रहोगे, भॉंक क्यों रहो, बढ़ों के सामने भॉंकना नहीं चाहिए, पता नहीं है क्या तुम्हें? काफी वफादार लग रहा है, चार दिन हड़ी डाल कर पुछकारेंगे, तो ये भी अपने आप लाइन पर आजाएगा. जी के जी, कार चोरी होने की कंप्लेंट दी थी न, चोरों ने तो गाड़ी का बुरा हाल कर दिये. और जब मुझे वो गाड़ी मिली, नंबर प्लेट मिसिंग थी. अरे, नंबर प्लेट तो टीजी पे साब ले आए हैं. ऐसा क्या? दिखाओ दो, क्या ये वही है? अरे, ये तो वही है, जी के जी, ये तो मिल गया, मेरा पेमेंट, स्टेट्मेंट दे कर गाड़ी कबजे में लीजी. मुझे पुलिस टेशन ले जाने वाले थे. जब भी पुलिस वालों को अपने आज पास देखता हूं, तो मेरा खून खौलने रगता है. तुम फिर से सरी? आई हेट पुलिस. ये तो बस एक सैंपल है, सर. आगे-आगे देखिए होता है क्या है. कैसे हो, अंकल? बड़े साब बहुत अपसेट लग रहे हैं. तुमने गलती कुछ ऐसी की है? कुछ भी कहते हैं आप. अगर मैं गलती करता, तो मुझे ऐसे ही छोड़ते थे. गलती वो थी, जिससे इनकी बीवी, बच्चे, इनकी लाप परवाही की वज़ए से मौत की मुझे गए. मेरी बातों से अगर किसी का दिल दुख रहा है, तो उने छुट्टी ले लेनी चाहिए. ऐसा समझ लीजे कि आप रिटायर हो गए हैं. जानते हो ये लोग कौन है, स्कैम करने वाले पॉलिटीशियन्स या क्राइम करने वाले क्रिमिनल्स नहीं, देश के लिए अपनी जान कुर्बान करने वाले मोस्ट रेस्पेक्टेबल पुलिस आफिसर्स हैं. पांच हजार रुपए में बिगने वाली रिश्वत्खोर पुलिस, दस हजार रुपए में केस बंद करने वाली बिगव पुलिस गली-गली में मिलेगी. लेकिन ये जानने के बाद के हम मौत के मूँ में जा रहे हैं. डिपार्टमेंट पर अपनी जानने जार करने वाले पुलिस सैकड़ों में एक ही होते हैं. हम जैसे इनसान हर दिन, हर घंटे, हर पल शान से जी कर शहीद होते हैं. हर पुलिस वाले का नाम एक बुलेट पर लिखा होता है. जिससे माँ, बाप, भाई, बहन, बीवी, बच्चे और खांदान में किसी भी इनसान की जान जा सकती है. लेकिन उन्हें पीछे धकैल कर खुद के सीने पर गोली खाते हैं. करतवे के लिए अपनी जान गमाने वाल होता है, सच्चा पुलिस ऑफिस है. अपनी ड्यूटी शुरू करने से पहले मैं हर रोज यहां आकर फोटोस को इसलिए देखता हूँ, क्योंकि मुझे इन पुलिस वालों पर गर्व है. तुमने क्या कहा था? मेरी लापरवाही की वज़े से मैंने अपनों को खो दिया. हा माँ सही वक्त पर में तुम्हारी मा के पास नहीं पहुच पाया, क्योंकि उस दिन मुझे बहुत सारी माँ और बच्चों को बचाना था. तुम्हारे साथ ना इंसाफी हुई, लेकिन उधर सैकुणों लोगों को इंसाफ मिला. और अपनी जान की बाजी लगाकर आमनों और शान्ती को टाइम रखूंगा इसे शपत लेने वाले हर पुलिस वाले के लिए. तुम मुझे नाराज हो, इसलिए जीके का सपोर्ट कर रहे हो. ये जो मर्डर केस है, जानते हो किसका केस है? उस रड़की को तुम भी अच्छी तरह जानते हो. इस बच्ची को जानते हो किसने मारा? कितनी बेदर्दी से मारा? ये चुड़ू, चुड़ू मुझे, मुझे जाने दो, ये जाने दो, ये रूदू, कहा गारी है? श्वीवणी, तुम देख तोना, श्वीवणी कुछ बोलो, कुछ बोलो, स्रे बोलो. श्वीवणी, वो हमारे हाथ से निकल गई, यार. होश में आते ही, श्रिवणी के पिता ने मुझे सारी बाते मताई. तब मुझे सचाई का पता चला. श्रिवणी के साथ जो हाथ साथ हुआ, वो सरे आम सडक पर हुआ. आखिर उस बेचारी की गलती क्या थी? किसी मजबूर की इज़त को बचाते हुए, वो मासूम बली चड़ा दी के. वो जी के अपने पावर के दम पर अपने छोटे भाई को बचाना चाहता है. क्या उस शैतान को माफ कर दियता है? तुम मुझे अपना पिता मानो या ना मानो कोई बात नहीं. लेकिन उस मासूम बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए या नहीं, ये तुम है डिसाइड करना होगा. गूड इवनिंग एबरीबरी. ये केस सॉफ्ट्वेर इंजीनियर के मंडर का नहीं है. शिर्वनी नाम की बच्ची का केस है. उसकी मौत के पीछे पावफुल लोगों का हाथ है. प्रिशर चाहे जितना है मैं किसी को नहीं बख्षूँगा. सब को सजा दिलवा कर रहूँ और जल्दी ही ये केस क्लोज करूँगा. शार ये लोग मुझे मार डालेंगे. बचा रहेंजेंगे. तुझे क्या लगता है, ये तेरी जान बचाएगा. ये असली पोलिस वाला है. एक बार उससे नोट दिखाऊ ना, चुप चाप लेके पतली गली पकड़ेगा. ये ले उठा और निकल यांसे. ये हमारा कुछ न ये ले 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 ल एक बिक अलिया ना जुदी कि अजल एक प्रवाख कि अ अवाख अजल एक प्रवड़ कि डिट नाल कि रह ग में ह। अँई हर में हाई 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 हाइचा हाइचा किड़ा जाग क्या है वो कीड़ा तो मेरे अंदर बजपन सही था पुलीस की सिंसियारिटी से मुझरिम का कितना नुकसान होता है वो तुझे जल्द पता चल जाएगा ब्लडी फूल तेरा फरिश्टा भी मेरा कुछ नहीं विगाड सकता मैं वो हाइवे का रोड नहीं जो त तेरा और तेरे भाई के जिंदगी का आज आखरी खुशी का दिन है इसलिए अगर कोई आखरी ख्वाहिश हो तो उसे आज ही पूरी कर लो तेरे भाई को बचाने के लिए अब चाहे तुम मीडिया के पास जा धरना कर रास्ता रोको कर जो चाहे कर ले कुछ हासिल नहीं हो बोलो दूबेजी वो जीके के गुंडों को छुड़ाने के लिए बेल ओडर लाए हैं से कितना ही दुदार करवाएगा अब सर बेल पेपर्स बेल तरीके से मांगनी चाहिए दुबे जी सर रिया कीजे उन्हें आजाओ आजाओ यह क्या हो रहा है सर बेल मिलते ही तुम्हारे आदमियों ने हमारी लेडी कॉंस्टिबल से बत्तमीजी कि तुम हमें फसा रहा है खशे रहे इक कीया है सर बेल और भी उन्हें नहीं छोड़ा आपने ये लीजे पेपर और उन्हें छोड़ दीजीई ओके दूबे जी यैस सर अरे सर यह सब क्या हो रहा है तुम्हें एसा है और हवालदारों पर जान लिवा हम लागत तुम हमें हचा रहे हो है कि सिपी तू अंदर अभको बुला जवाब हे आसफा रहा इसलिए हिरे होर सवाल का जवाहम भार से देंगे एप है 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 अरे यह बॉम है रहे मालुम है रहे पागल हो गया के तू अरे पागल नहीं रहे यह पिन मैं रखता हूं यह बॉम तो यह पिए एसीपी यह क्या कर रहा है वेल मिलने के बाद हमारे पुलीस स्टेशन पर हमला कर रहे हो तुम हमें बस्ति आए हेलो होम मिनिस्टर लाइन पर हैं सर चाहे होम मिनिस्टर हो सी-म हो मैटर एक ही है जो अपने चेले चपाटे चम्चो को बचाना चाहता है वो अपना प्रैन काड राशन काड आधार काड लेकर पंधरा मिनिट में यहां हाजिर हो जाए तब ही रिहा करूंगा इनको उससे एक भी मिनिट्स ज्यादा लिया तो इनकी मैयत पे आ जाना यह तो ऐसे बात करा जैसे मैं होम मिनिस्टर नहीं कहीं के वाच्च मैं हूँ जीके दूबे जी जीके ने आज तक पुली स्टेशन में कदम नहीं रखा देखो कैसे अगले पंधरा मिनिट में यहां भागते हुए आता बलाई इसी में कि पुली स्टेशन में कदम रख लो राजा नहीं तो भंस जाएंगे नमस्ते हों मिनिस्टर साहब नमस्ते प्यारे प्राशन कार्ड आदार कार्ड पैन कार्ड और सारे सबूत लाया हो मेरे बंदों को छोड़ जल्दिकर फर्स्ट टाइम पुली स्टेशन आये हो खातरदार ही होनी चाहिए कौफी टी कौफी टी कौन पीता है हम तो यहां आगे यही बहुत बड़ी बात है थंड़े कौट कभी थाने का मुह नहीं देखा वो खुद तुम्हें चोड़ाने आये यहां से चलो जी के मैं आदा खंटे में इसके ट्रांसवर करवा जीता हूं यह तिरे बाप के जीन्स की प्राब्लम है मेरे छोटे भाई और उसके फ्रेंड्स ने गुंगी लड़की को माई डाला उसे कोट में प्रूफ करने के लिए तुम्हें सबूत पेश करने होगे गवाह पेश करने होगे लंबा चोड़ा प्रोसेस इसी बीच मैं अपने पुलिटिशन क्या बला है तुझ जानता नहीं पुलिटिशन क्या बला है तुझे अभी पता नहीं पुलिटिशन याने गेंग हर रोज तुम जैसे सैगड़ों पुलिस वाले हमें सलूट मार कर सलामी देते हैं पुलिटिशन याने लीडर उनका हर अलफास तुम्हारे ल इसे यहां से कहीं मत भेजो, इसे यहीं रहने तो हम खेल खेलेंगे इसके साथ है सिपी, तुझे एक हफते की मौलत देता हूँ अगर दम है तो मेरे छोटे को अंदर करके दिखा वान वीक, ट्राइ करके दे वान वीक थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, तीन दिन ही काफी जीके, आज तक तुने मुझ जैसे बरदाश्ट करने वाले आफिसर का सामना किया होगा अब सामना कर मेरे बेटे का गुड जॉब तैंक यू सर दीदी, मेरे होने वाले पती का ओफिस यही है हाँ, अचानक तुझ में ये बदलाव अच्छे अच्छों को बदल लेती है मावब पिर चल इस केस में सिर्फ एकी गवा हमारे पास है सॉफ्वेर इंजीनियर वो लड़की इस हाथ से से घबरा कर ये शेहर चोड़ कर चली गई है सर अंदर फैन क्यों चालू है आपका ध्यान कहा है अंदर फैन चालू है जा कर फैन बंद कर दीजिए लेक्ट्रिक बढ़ रहा है चलिए मैड़ा चलिए चलिए आप बहुत तरक्षी करेंगे आपकी दयां से आईए नमस्ते सर उन कौना यह मैं मामा जी नहीं यह बिजी भी तो नहीं है चूटी बहन के इसिले में एसी पी से कुछ बाद करना चाहती हूं इनकी जोटी बहन को पुलिस वाले से प्यार हो गया लेकिन वह पुलिस वाला इन्हें टाइम नहीं दे रहा है इसलिए यह सर के पास कंप्लेंट दर्श करने आई है यह सर बिलकुल सच कह रहे है जूट नहीं बोलता है सर ले आपको समझ अकल बूधी कुछ है कि नहीं कहीं किसी भी वक्त अपनी भेहन को लेकर आजाती है बड़े साप के सामने फज़ जाते तो क्या होता एंचली बिस्टब किया इसलिए सौरी तुम्हारे कहने और करने में बहुत फर्क है तुम्हें मैं आज समझ बाई हूँ श्रीवणी को इंसाफ दिलाने के लिए तुम उसके सुना है बाप बेटे दुनों मिलकर बहुत मेहनत कर रहे हो तुम दोनों की स्पीड को प्रेक लगाने के लिए ब्रेकिंग यूज देता हूं जल्दी से अपना टीवी आउन करो श्रीवानी का केस दो बारा सुर्खियों में जिन्होंने उस बच्ची को मारा था वो तीनों पकड़े गए डे वान शॉक वान शॉक वान वर्दात वाली जगह पे हैं में ये सारी चीज़े मिली हैं तू मेरे भाई को लॉक अप में बंद करवाने वाई लेकिन अब तू यू से सलूट मारेगा अरे सीपी फिर से अपना टीवी आउन कर सारे पार्टी कारेकरताओं ने एमपी जीके के छोटे भाई को यूद प्रेसिडेंट बनाने का फैसला किया है पार्टी के नेताओं उन्हें इस बात की बढ़ाई थी है ओन्द वे तू दर पार्लियामेंट डे टू शॉक नंबर टू सुनो शिकांत सभी पुलिस टेशन में इंफर्मेशन भेज़ दो उस मेडम का जल्द से जल्द पता लगाना है सीनू अपने साप को देखो तीन दिन में अरस्ट करने का बोल कर आराम से लस्सी पी रहा है सर वो लड़की कौन थी उसका पता चल गया है गुड सुनो काशी तुम हाई सिक्यूर्टी लेकर इमेडिटली उसे यहां पर लेकर आओ गोविंदा गोविंदा आपकी वो मैडम तिरुपती में छिपी थी ना डीजीपी साथ तुमारे ओफिसर्स वहां पहुँचे उससे पहले इंडिगो फ्लाइट पकड़के हमारे लोगों ने उसे कबजे में ले ली इस केस की आई विटनेस वाली लड़की की आधे घंटे में मेरे छोटे भाई के साथ शादी करवा दूँगा फिर वो कभी गवाही नहीं देगी अरे एसेपी कुछ तो बोलो तमारी आवाज सुनने के लिए बेताब हूं सुन्बे जी के इंडिगो फ्लाइट हम चल इसी बहाने तेरे दस चमचे फ्लाइट में घूमके तो आए बट टोटल वे वो लड़की मर्डर के वग्त मोकाय वारदात पर थी ही नहीं इस केस में वो एक प्राइमरी विटनेस थी में विटनेस नहीं वो इनसान जो तेरे भाई का डेथ वारंट साइन करेगा केस का में विटनेस मेरी हिफाज़त में यह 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 क्या भख रहा है तुछ तेरे आसपास कोई टीवी हो तो उससे ज़रा ओन करके तो देख एए टीवी टीवी श्रिवनी केस में एक नया मोड बहुत दिनों बाद ही साही पर इस केस में प्रोक्रेस हुआ है पुलिस ने इस केस के एहम गवा को अपनी कस्टडी में ले लिया है वो कौन है देखते हैं वार्दात वाली जगह पेह में यह सारी चीज़े मिली है काविया को जीके के भाई और उसके दोस्तों ने मारा यह मैंने अपनी आखों से देखा है सार उस वक्तों मैं डर के मारे बतानी पाई लेकिन इसी पिज़र ने मेरे हिर्मत बढ़ाई इसलिए आज मैं बोल पा रही हूं उन शेतानों ने उसे जिन्दा जला दिया मालेक आप इस मुझीवत से कैसे बचोगे उसकी गवाई से आपका छोटा भाई फांस गया अब विटनेस को आप इतनी जल्दी कहां से ढूणेंगे और एक बात आपका भाई टीवी पे हीरो जैसा लग रहा है और वो हीरोईन तेरा भाई इस वक पार्लिमेंट की ओर नहीं जा रहा है तेरी तीन दिनों की महुलत में एक घंटा बाकी है आने वाले साठ मिंटों में इस शहर से तेरा सामराज्य तबाह कर दूंगा यहां तो लॉक है सर वसींग ओल्ड सिटी का शेर क्या रहे बहुत होश्यारी दिखा रहा आजकल शहर में मेरे दोस्त के बेटे को अरेस्ट करने की हिम्मत है तुझमें अगर है तो दस मिनट में पुरानी बाश्या बस्ती में आकर अपनी हिम्मत दिखा आकर दिखा अपनी मर्दानगी अच्छ करें आकर अब दुटी करें आकर अफ जैजैनल में टींगे तो शुक्त करेंगे से जखार के शुगतरबें पर को जबेंगे? यहाँ पर आख अईर जड़ जो आड़ जिजका वा बाक सबस्टत जम्रोव पाक सन कराशच में आर किर्क हो आर किर्के राथ आर नार कि are cry भाक जलोव प्तव यंद में आर किर्क पांद जडनी है यंकिर्क आर किर्केश्ट चांहत के वा cumpl negó suffering कोई को ना मच छोड़ना कोई बीच में तो मच छोड़ना मार क्यों रहा है कम आपकर दूट फास्ट मिल गया सर मेरा बेटा यह मेरा इलाका है तू यहां से जिन्दा बज़ कर नहीं जा सकता हूं बरुस साले को अजब लाही मिन श्यतान नर्रजीम बिस्म लाही र्रह्मान नर्रहीम अल्हम्द लिल्लाही रब आलमीन इन्न मिन अखवर लासामी अनु आयादल मुजबीन लायक फिरलहू भूम वसीम भाई कुरान पवित्र ग्रंथ है इन आयतों का मतलब समझते हो तुम गुन्हेगार को बचाने वाला उससे बड़ा गुन्हेगार होता है गुना का साथ देने वाले को अल्ला माफ नहीं करता शाबाश बेटा जाबिज मैं जाबिजी मैं अल्ली का भाई कि पैसे बात कर रहा है तुक्यों टेंशन ले रहा है हमारे मिनिस्टर है ना सेंटर में भूलिया पुलिस वालों को कैसे नार के मार नार के यहां से भगाया है इसे एसी पिको बिदेख लेंगे! कर आए दर जाए गारे खिल activity काव अधग की आखिक आखि सगेख खनाल राईदिश्ट्ट्ट्थिश्ट्ट्ट्राइब थेंग बड registryलेबर āלא हिसे पैभ शचलीग शचाथbased म mechanics जिया हाई भंग काझंग का którem रिए झाया भी म अमस काथिएक म करेंग, प्रिमे शम गळासब से तेरी ये जुरत फर्स टाइम तेरे घर में पुलीस की एंट्री हुई है जीके दमाकेदार एंट्री नहीं हुई तो लाइफ टाइम मुझे याद कैसे रखे एंबी के घर में घुसकर तोड़ फोल कर रहा है तू पताए कितना बड़ा क्राइम है अच्छा वर्दी वाले को अब तो कानून सिखाएगा दूबे जी अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है ऑफिसर कल्यान जब जीके के भाई को अरेस्ट करने के लिए आये तो जीके के आदमियों ने उन पर जान ले वा हमला किया उन्हें जल्दी ऊपर नहीं जाना था इसलिए उन्हें काउंटर फा यहां सिटी के टॉप मोस्ट डॉक्टर्स हैं मताये डॉक्टर्स यह बच्चा आपने आरोपों को बरदास्त नहीं कर पाया इसलिए इसका ब्लड प्रेशर बढ़ गया जिससे इसके ब्रेन में इंटर्नल सेरिब्रल हैम्रेज हो गया अब इसकी बॉड़ी जिन्दा लाश हो चुकी है चीट्मेंट के लिए इन्हें अमेरिका ले जाना जरूरी है इसलिए कोट से पर्मीशन भी लेकर आया हूं चाहे तो देख भी सकते हैं इवनिंग फाइव ओक्लॉक फ्लाइट एमिरेट्स दूबे जी पेट्रोल क्यों डार रहा हुस पर गबरा क्यों रहा है चीके आयुरुएद एक्सपर्ट हूं वेर साइन्स फेल्स आयुरुएदा वर्क्स बेटर क्या कहते हो डॉक्तर आपने सही कहा मैच बॉक्स होगा विया डॉक्टर्स लाइटर रखते हैं अरे नानू सर आपका जी पूरी बॉड़ी उटके दॉड़ने लगेगी जंगल में ट्रेलर दिखाया था लेकिन आज तो जीका को पूरी फिल्म दिखा रहा है याद कर रहा है क्या हुआ बच्चे काम हो गया क्या अभी आया गाहाँ से कब आये बताता हूं बाजू के घर में फानिस मिनिस्टर रहते हैं मेरे पुराने दोस्त हैं उन्होंने बुलाय था तो आये ता यहां पर क्या कर रहे हैं तो हाइब करने आगया अब आगे क्या इरादा कोई इरादा नहीं है गया बहुना है प्लीस मतलब पावर हमारी मोहर तेरे घर पर लगाई है पुलीस मतलब डर जो इसकी आँखों में दिख रहा है पुलीस मतलब गुरूर जो मेरी रगों में बहता है उस मासूम लड़की की जान लेने वाले इस कुट्टे को उसकी कबर तक पहुँचा कर ही चैन की सास लूँगा मुकरर किये हुए वक्त पर ही तेरे भाई को पुलीस टेशन ले जाऊंगा चाहे तु पैसों का सहारा ले अपने चम्चों का सहारा ले भगवान के आगे हाद जोड़ घुटने टेक और भीक मांग वो तेरी मदद करे तब भी इसे सजा होकर रहेगी तुझ में हिम्मत है तो तेरे भाई को सलाखों से बाहर निकाल के दिखा जी के मामुली इंसान के खून में भी चिंगारी होती है और जो ये वर्दी पहनते हैं उनमें ज्वाला मुखी ये क्या सर अचाना कितनी बड़ी पार्टी क्यों रखिया पुलिस की पावर क्या होती है जी के को मेरे बेटे ने दिखाया है तो सेलेबरेशन तो होना ही चाहिए दिस इस फॉर माई सन जानो ये सच्वाप पुलिस की पार्टी है यूनिफर में अगर किसी ने मुझे पैचान लिया तो तो क्या हुआ सबको लगेगा थाने से डारेक्ट आ रहे हो आपने देखा अब चलो सर जी यह यहां क्या करें जी बहुत मेहनद से साड़ी पैनी है लाइक या कमेंट नहीं करोगे क्या दूबे जी मैडम की साड़ी बहुत अच्छी चीज हर को ही पसंद करता है इसलिए मैंने शेयर किया ओके तो फिर हमारी बात तुम्हारे डाडी से भी शेयर करूं ए माही एक्स जाएंगे फिर और भी सपोर्ट करूंगी वाट यह करेंगे कि प्रेस और पुलीस के संबंध हस्बें वाइफ जैसे होते हैं चलो अपने आखाया है इसको देखकर पूरी दुरिया थर थर कापती पता वह कौर हो था पुलीस एक्स्कूज मी यह कौन मेरे पती है यहां यह सचशमुझके पुलीस है पूलिस में है तो हमारे पास निखनाने क्यों आई थी ऐसमें के कहने पर सब्सक्राइब शुक्रिया बेटा मुझे पापा कर बुलाने में तुझे फक्र बहले ही नहों लेकिन जब तुझे बेटा बुकारूंगा तो मुझे बहुत फक्र होगा एम सॉरी बेटा नहीं पापा आपकी और आपके वर्दी की एहमियत को अब मैं समझ गया हूँ मालिक शेर का निशान चब गया है मैं उतना हिसे निकाल कर सिमेंट भर देता हूँ क्योंकि अगर मैंने वहाँ बॉल पेपर लगाया और लाइट अन किया तो और ज्यादा चमकेगा और आप जलोगे देख पूरी पबलिक हमें सोन रही है शोर सोना ही दे रहा है उन्हें सच्चा ही ना पता चल जाई ही सबको पता है कब दक चुपाएंगे मैं यह सोच रहा हूँ कि मैं अपने भाई को किस तरह से बचाऊंगा और तिल सिमेंट लगा दूँगा पेपर चुपका दूँगा यह ज़रूरी है अब क्या करें यूथ लीडर सलाखों के पीछे तो यूथ साइलेंट क्यों है हमारे जितने भी यूनियन लीडर्स है उन किसी को मत थोड़ना कि दूबे जी माइडियर स्टूडिंस महरबानी करके रास्ता खाली कीजिए आपके सामने आपका भविष्य पड़ा चीके के बातों में आकर उसे परमाद मत कीजिए तुम हमारे भविषे की चिंता क्यों कर रहे हो साब आधे गंटे के अंदर जीके के भाई को छोड़ो वरना पूरा शेहर तबा हो जाएगा जीके के भाई को नहीं चोड़ा तो मैं यहीं पर सुसाइड कर लूँगा हम ज्याद्ती बरदाश्ट नहीं क हम इजदार लोगे कोई गुना नहीं किया हमने जवाब क्यों नहीं देते सर सिटिजन्स गलती करें तो गलती पुलीस की है स्टूडेंट्स गलती करें तो गलती टीचर्स की हमारे बच्चे को चुप रहे अच्छे संसकार दिये हैं उन्हें हमारे बच्चे गलती नहीं कर अगर जीके के भाई को एक खरोज भी आई तो हम पर्दास नहीं करेंगे अगर अगर यह क्या साथ अपनी ड्यूटी भूलकर पिक्निक बनाने होगा है हमसे डरकर CRPF लेकर आए हैं जो आए हैं वो CRPF में MRPF हैं मदर्स रापिड प्रोटेक्शन फॉर्ट माँ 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 डियर मदर्स टेक पोजिशन अटाइक माँ दूबे जी चलिए क्यारम खेलते हैं माँ को अपना काम करने तो हम यह खेलते हैं तक है इस जी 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 सब करने के लिए थे आपर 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 आप आप है एक्सां पर आप्सां तेल मी, हाव दस अपर सेसर वोग वोग इस इंड़क्शन पर आप को देख के मेरा दिल जोरो से धड़क रहे मां मैं मांपी मांगता हूं चाहो तो सजा दो मां मैं जानता हूं मैंने आपका दिल दुखाया मांफ कर दो मांफ कर दो अगर आपकी मा होती तो आपकी बीजी तरह कुटाई करती आप अच्छी नहीं सब्सक्राइब वरेगा स्टाइब जी कहा चाहीं हुआ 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 थे थे एक आप सब साफ हो गया थैंक यू माजी हलो लाइफ टेली कास्ट कैसा लगा मिस्टर जी के तेरे पास अब भी दो दिन का वक्त है वो पलिस वाला सिकन्जा कसता जारा है भाई अ मैग टब purity अर आम यूर सिर्च कि छोड़काे ए। मालिक फेसबूक के कल्यान का फोटो आया आप बोलो तुसे लाइक करूं क्या जीके के बुरे दिन शुरू हो गया है यह वैन उसके घर की ओट बढ़ रही है अब ही मौका है एट नॉट वन की सर्विस से बचलो निकल लो चुप चाप नहीं गए तो आओडियो प्ले करना सरा इस शहर का बन मैं शो लोगों को पुलीस पर विश्वास दिला रही है एसीपी कल्यान श्रिवानी को इंसाफ दिला कर एसीपी कल्यान जनता की निजब में हीरो बन गए है मालेक मालेक आप ज्यादा दिन तक यहां ही रहोगे इसलिए अच्छा है कि आप अपनी प्रोपर्टी मेरे नाम कर दो आफी सेफ रहोगे तूरिस्ट वाला लाइन पर उसे सीपी ने वैसे मेरा जीन अहरा है तो पूरी कर रहा है हलो तूरिस्ट वागे अंकल माली कहीं नहीं पर मरेंगहें में नहीं मरूंगा तो वह Steel Red ela कि कर दो तो नहीं होता ना अब क्या किया जा सकता बदाओ अगर tiếpपर नो는 यह बताने के लिए तो यहां आया विश्वास गाती कुट्ते अरे तेरे भाई ने जब पुलिस वाले को मारा और वो दर्वाजे तकाए तो मैंने तुझे समझाय था ना कहा था कि उसे सौरी बोल दें लेकिन तुने मेरी बात बिल्कुल नहीं मानी अब अपनी बात चुपाने के लिए तुम मुझे विश्वास गाती कह रहा है तो अब मैं वही करूँगा तेरे भाई ने एक लड़की का खून किया उसके बाप को भी मरवाने की कोशिश की मैंने किसी तरह कानून को समझा कर उस मामले को ठंड में किया लेकिन तूने क्या किया कानू को फुटबॉल बनाकर उससे खिला तुझे क्या फुटबॉल में गोल्ड मेंल चेही था मेरे भाई कल का भविश्ची क्या होगा मेरी जबारी सुन सामने वाले की विज़े गुरूर की हार शैतान का नाश से भ्गवान जालिम को तब तक ढृसंधा है जहां तक उसकी हद होती है फिर जब शिकन ग्ताई नहीं कि नहीं अना मुझे चरती है तुने मुझे विश्वाष गाति का इस अपने जमड में मर मैं ज़ centralized the 的 मेरी बात तो सुनो आज तुम्हारे डाड़ी से हमारी शादी की बात करके ही रहूंगी कुछ दिन और रुख जाओ ना नहीं रुकूंगी हेलो अंकल आओ बेटी बिल्कुल सही समय पर आयो तुम्हें एक ब्रेकिंग न्यूस देनी थी क्या है अंकल मैंने अपने लिए एक बहु ढूंड ली है नाइस डिसिजिन वो कौन है अंकल हमारे काशी सर की बेटी ने ने मुझे नहीं पता था इनकी बेटी क्या करती है सर अ सुबेजी के मुताबिक ये गांजा का धंदा रॉक्स माफिया यूमन ट्राफिकिंग लैंड ग्राबिंग और बहुत बंदगर या सुनो बिटिया मेरा करियर मत बगाड़ो ये तो यूही मजा कर रहे हैं हां विटनिस को कल सुबह 10 बजे कोट में पेश करेंगे सर गुड तुम माही को फालो करो मैं इस तरफ जाता हुझ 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 माही, आई ओके? गल्फ्रेंड मिल गई यह सोच कर ज्यादा खुश मत हो ये बता दूँ के तुझे कवरेज एरिया से बाहर क्यों भेजा है मैंने इस ट्राप मैं अपने भाई को वक्त रहते बाहर निकाल लूँगा तो उसका कुछ नहीं बिगाड पाएगा इस केस का तेरा वो प्राइम आइव इतनेस और सपोर्ट करने वाला तेरा बाभ अन दोनों को मार दूँका नाइँ हे टाइम वेस्ट मत कर हमारे वीश फासला बहुत स्यादा है आजा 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 अरे लगाता तेरा डाड़ यहाँ आ गया आके उसकी बाड़ी ले जा सर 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 बचाओ सर सर दुबे पापा का फोन नहीं लग रहा उनका मोबाइल ट्रेस करो और मुझे बता सर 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 इधर हूं मैं सर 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 जर वी उरता है जर जर!! जर थखर सेंसियर पुलिस वाले या तो सस्पेंड होते हैं या बेमौत मरते हैं अब तू ही बता तेरे बेटे के साथ क्या किया जाए हरे बेवकूफ मेरा बेटा मुझसे दस कुना ज्यादा लाएन ओर्डर फॉलो करता है अभी तुछाहे मुझे मार दे लेकिन वो आएगा और मुझे जहन्नम पहुचाएगा फिर ये तेरे बाप का सामराच्य है खत्म हो जाएगा पापा पापा सब कहते हैं कि जीके को हमेशा होम मिनिस से सपोर्ड करता है आप लोग तो चारा तरह घुमते हैं आपको तो इस बात की सचाई पूरी तेसे पता ही होगी ना डीजीपी के बारे में मैं एक ही बात कहूंगा चाहे कोही नूर हो या डीजीपी हो दोनों की चमक में कोई फर्क नहीं है जैहिन जीके और उसके फ्रेंड्स को बेल मिल गई है और वो जेल से रिया हो गया सुजान बी सिक्स निस श्रीवणी के केस में जो गुंडे अंदर थे वो बेल पर रिलीज हो गया से लेकिन वहां से गुसड़ने वाली ट्रीण कभी हूल्टि नहीं लेती शेफ्ट कर दो रेलगाडी रेलगाडी चुकछुकुकशुकुकुकुकुकुकुकुकुक सर पैसेंजर ट्रेन इन्हें देखकर हॉल्ट ले सकती है लेकिन वहां से गुजरने वाली ट्रेन अभी हॉल्टी नहीं लेती शेफ्ट अब ट्रेन नहीं हो महातार यह जबाद टीवी ओन करने का टाइम होगया जी के आज सुभा ही, जीके का पार्टनर रविंद्र और उसका बेटा एक ट्रेन अक्सिडेंट में मारी के वो दोनों ट्रेन की पट्री क्रॉस कर रहे थे, तभी एक तेजी से आती हुई ट्रेन ने उड़ा दिया ओनली त्री आर्स तू फिनिश उड़ा दूबे जी, रख दयार है, तोनों को मारने के लिए दयार है, जोटों करेको चला लोगा, चला लोगा, चला लोगा, अंदर चला अधित गवहा से मिला है, आईये, एक्सिदेंट को अपने लाइब देखा क्या, आदे घंटे पहले ही देखा है, क्या देखा, एक बुढ़ा और उसके बेटे को गारी रोक कर ब्रैंडी पीते वे देखा है, अरे, बड़ी मानधारी से क्वाटर लेके घर पर जाके पीता ह और ये तो हाइवे पे फुल बॉटल पी रहे है, इसके बारे में और कुछ बोलना चाहते हो, अबलेक, डूंट ड्रिंक और ड्राइव यार, इनका बैस तो ड्राइवर है वे, ड्राइव करते हैं वे, कैसे मरेंगे, वो इसी बिनेन मारने के लिए ही साहा, ना चकर चाह, तेत्हा, तो हाँ तो ढ़ा थाओ, इस गराने को देखना है तो आजा हाँ, तमना में भी देखना है यह, और आ तमना की तुपी तेखेंगे, जा बात है? आप लोगों को चेश्मतित गवास ही मिलना है ना? तरह आप तो में स्तमन तमन्ना का फैन पबलिक सबक पे हुए हाथ से को तमन्ना की पबलिसिटी स्टंड बानते हो वाट इस दिस यार वेर आर यू कोई वो देखो बुरे काम का बुरा नतीजा इस पेनिंग यार फ्रॉम बॉटम अफ मैं हाथ बेगिंग तमन्ना का नाम बदना मत करो शी सो सिंसिटीव यार सीरिसली प्यारे जो सीरल किलिंग हो रही है उसकी मिस्टरी क्या है? पुलीस वालों की इस आक्शन से पॉलिटीशन में घबराट शुरू हो गए तुम जिने मार रहे हो बहुत बड़े लोग हैं आप तो जानते ही हैं उनके दिखाने के दात और है और खाने के दात और है तुम्हारी ब्लैक लिस्ट पर मेरा नाम ही लिखा है क्या? वो तो आपके परफॉमंस पर डिपेंड करता है मैं अपनी जान गवा कर परफॉमंस दूँगा क्या? तुम सब लोग तो जनलिस्त हो ना? तो फिर मिनुस पाल्टी के वर्कर की तरह मुझ पर क्यों तूट पड़े? मैं कच रहा हूं क्या? दोनों मॉडर्स देखकर लगता है कि ये पुलिस की साजिश है किसी की मौत कोई नों कोई बहाना लेकर आती है मतलब आप इस बात को मानते हैं आपका मतलब ये बात सच है सच्छाई बताने से डरते हैं क्या? मेरे प्रेस वाले साथियों मैं जब भी वक्त बेवक्त फ्रस्टेशन में रहता हूं उस वक्त मैं एक आइटम करता हूं ये राजी की सारी जनता जानती है आप लोगों को नहीं पता? वो क्या है सार? जाय हो, मेरे दुश्मनों पर आसु गैस प्रे की जाए आसु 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 जब दुनीका ये सिपी, तेरा अगला टागेट मैं हूँ, ये मैं अच्छी तरह जानता हूं श्रीवनी केस का हर एक गवा दुनिया छोड़कर परलोग सिधार गया है इसलिए तेरी जगा तेरे एक चेले को तयार कर लेगा याद रहे वो चेला तेरी तरह सिंसियर ना हो कंप्रोमाइज का सवाल ही नहीं एक घंटे में मैं दिल्ली पहुचूंगा वहां से मेरा कया हुआ पावर लेकर आऊंगा और तुझे जिन्दा काड़ूंगा लाइट कितने बज़े की है? दस बज़े की है मालिक! एह, तुझे क्या लगता है? मुझे बातों में उल्जा कर मेरा लोकेशन ट्रेस कर लेगा अरे, यह एरपोर्ट की जगा हम कहां आ गये? रूट गलत है, रूट गलत है हम दोनों ने आपको बताया अब भुगतो? कंप्रमाइज का सवाल ही नहीं तीरी सिक्योरिटी किसके जिम्मेदारी थी उसे देखा था गया? चल, कोई नहीं अभी देख ले आई हेट पोलेट पेरे सिक्योरिटी के लिए मेरे डिपार्टमेंट ने हमें एक बंपर आफर दिया था सभी आफिसर्स रेडी हो गया लेकिन कोई इंसिदेंट्री लॉट्री मेरी नहीं मैं भी अपनी सेफ्टी अपने साथ रखता हूँ मेरी एक बहुत ही बुरी आदत है दुश्मन चाहे जितना भी बड़ा क्यों नहों उसका सामना करना आई जो आए, फेस टू फेस जाहे उसके लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़े तेरे भाई की मौद तैय हो चुकी है आए इए आए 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 करवे आए में कर दो कि अखिए भूँछ जो जो खिए नच्छा बार की अखिए भूख भूदाया भूख भूख नच्छा जचमार जब खिए भूख जद भूखिए कर दो ! कर दोड़े कर दो ! कर दो अर अर को कर दो ! कर दो ! वह वह ! fis wykon ईख अख जड की आए लंग हाए क्यों दो ने- ने नेख क्यों क्यों अव आव आव विंग का है तुमको सुनामिस्टा शुभाष तुम्हारी टेथ का विटनस हो मैं लेकिन मैं बारा का हूँ अच्छा तुम मर जाओ को सर एक बार इससे बलुआए आई लाव पुलिस तब मुझे सुकून मिलेगा एक बार नहीं बार बार भोलूँदा, मुझे पुलिसॉओं गाने लिए एक बार बुलिसॉदा गाने अगे। टिटनसुण स्वाथ इत लुड़ा। इत रड़ू के अच्छाए उन सबस्ते दोंते ठीकेश और क्रवarta का का मैउन। यह गां। पर जाए हूँ एक असन। तोर नहीं कर सकते